Section 71 ये कहता है inter head set off. Inter head set off. Sir exempted की लाइफ, अरे एग्जेम्प्टेड इनकम की लाइफ अगर मान लो कुछ भी होता है तो वो तो इनकम ही नहीं मानी जा रही आपकी, income tax ही नहीं। income tax वाले बोलते हैं भैया ये इनकम नहीं है, तुम कमाए जाओ, हमें कोई मतलब ही नहीं है, तो इसकी कोई लाइफ नहीं है। आप कह रहे कि माइक में प्रॉब्लम, हाँ बस अभी तो ऑर्डर ही किया है, बता रहा है कि कल परसों तक आएगा तो ठीक हो जाएगा माइक। चलिए एक दो दिन की दिक्कत है, ज्यादा नहीं। Inter head set off, sir inter head set off क्या होता है? एग्जाम्पल पहले लेते लेते हैं। Inter head set off, sir हमारा जो है ना बिजनेस से, बिजनेस से हमारा लॉस है 5 लाख रुपए का, और सर हाउस प्रॉपर्टी से इनकम है हमारा 6 लाख रुपए का। अब ये हेड हमारा अलग है, ये हेड अलग है, तब भी हमें क्या करना है, 1 लाख रुपए के ऊपर सिर्फ टैक्स देना है, यानी आपस में माइनस कर लिया, हेड बदल गया तो इसका मतलब क्या हो गया सर, ये हेड बदलने का मतलब हो गया ये इंटर हेड सेट ऑफ हो गया, इंटर हेड सेट ऑफ हो गया। तो अब इंटर हेड सेट ऑफ बोला गया, लेकिन अब इंटर हेड सेट ऑफ में भी एक्सेप्शन है कि आप इंटर हेड सेट ऑफ भी नहीं कर सकते कुछ केसेस में। सर क्या एक्सेप्शन है वही देखते हैं। एक्सेप्शन क्या है sir? Sir exception number 1, business loss can not be set off from salary. इसके पीछे बहुत बड़ी कहानी है कि सर बिजनेस के लॉस पहले, पहले हुआ करता था। बच्चे कह रहे हैं वॉइस ऊपर नीचे हो रहा है, हम इसको क्या करते हैं यहाँ लगा लेते हैं। कह रहे हैं कि पहले हुआ करता था कि बिजनेस लॉस जो है ना, बिजनेस लॉस को सैलरी से सेट ऑफ किया करते थे। यहाँ पे लोगों ने इसका बहुत बेनिफिट उठाया, तो गवर्नमेंट को जब पता चला यहाँ पे तो उसके अकॉर्डिंगली, क्योंकि सबसे पहले जो अगर मैं बात करूं तो इंडिया में अगर टैक्स सबसे ज्यादा जो हेर फेर किया है ना किसी ने, तो रिलायंस को बोला जाता है।
रिलायंस कंपनी शुरू से ही बदनाम रहा है। आप जानते हो कि रिलायंस कंपनी सबसे अमीर आदमी है, लेकिन टाटा का नाम लेने में और रिलायंस के नाम लेने में जमीन आसमान का अंतर है। टाटा का जब कभी भी कोई नाम लेता है तो एक रिस्पेक्टफुल तरीके से नाम लेता है टाटा का, और रिलायंस के ऊपर भरोसा नहीं करते। ये कुछ ना कुछ गलत सलत करके लोगों को लूटने का ही काम करता है शुरू से, चाहे कोई भी प्रोडक्ट हो। तो इन, ये किस तरीके से करते थे, स्टार्टिंग से इनका स्ट्रेटेजी हुआ करता था, प्लानिंग हुआ करता था। तो जितने भी अभी देखोगे ना, जैसे कि पहले फाइनेंस मिनिस्टर भी रहे हैं, जैसे पी चिदम्बरम है, कांग्रेस के टाइम पे, यूपीए गवर्नमेंट के टाइम पे फाइनेंस मिनिस्टर थे 2008 के अंदर। ऐसे ही काफी सारे आपका प्रणब मुखर्जी, तो ये सारे जितने भी बड़े-बड़े नेता हैं ना, बड़े-बड़े आपके जस्टिस वगैरह हैं जो लॉ लिखते हैं, ये रिलायंस के एडवाइजर हुआ करते थे, टैक्स कंसल्टेंसी दिया करते थे। तो ये जो जितने भी होते हैं ना, ये टैक्स कंसल्टेंसी का काम करते हैं, एक उपाय बताने के करोड़ों रुपए ले लेते हैं ये। तो ये इनको एडवाइस भी देते थे। तो उस टाइम पे होता क्या था नॉर्मली देखना, हुआ ये कि बड़ी सीधी सी बात कही उन्होंने, कहा कि भैया आपका बिजनेस है, बोला हाँ है बिजनेस, और बिजनेस में आपने दिखाया सेल्स, सेल्स आपने दिखाया हजार करोड़ का, ठीक है सर। अब आपका ये टैक्स से तभी बच सकते हो क्योंकि बिजनेस इनकम है तो तीस परसेंट टैक्स देना पड़ेगा। अगर हजार करोड़ में कोई आपका खर्चा है, मान लेते हैं आपका एक्सपेंस जो आ गया यहाँ पे, एक्सपेंस आ गया मान लो चार सौ का, तो तब भी आपके नेट प्रॉफिट कितने के निकल के आ गई छह सौ। एक ऐसा एग्जाम्पल लेके चल रहे हैं, तो छह सौ पे आपका तीस परसेंट हो जाएगा कितना, एक सौ अस्सी करोड़ रुपए। तो एक सौ अस्सी crore not a small amount के गवर्नमेंट को टैक्स देना पड़े। उसने सोचा कि यार यहाँ पे कुछ ऐसा करो कि खर्चा दिखाओ, कुछ ऐसा दिख करो कि यहाँ पे क्या दिखा दो आप, खर्चा दिखा दो। इसने उपाय क्या लगाया, उपाय ये लगाया कि भैया यहाँ पे एक काम करते हैं, सैलरी दिखा देते हैं, यहाँ पे हम दिखा देते हैं सैलरी। सैलरी मैंने दिखा दिया, मान लो यहाँ पे मैंने दिखा दिया टोटल छह सौ करोड़ का। अब मैंने एक व्यक्ति का सैलरी दिखा दिया तो हमारा प्रॉफिट क्या आ जाएगा। अब जब मैंने सैलरी दिखाया तो आपको पता है जिसकी भी सैलरी दिखाया उसका भी सैलरी क्या माना जाएगा, जिसका भी मैंने सैलरी दिखाया उसकी इनकम बनेगी। यानी रिलायंस कंपनी तो बच गया, लेकिन दूसरा तो टैक्स दे रहा था। तो रिलायंस कंपनी ने कुछ एम्प्लॉय को समझाया कि बोला भैया हम तुम्हारी सैलरी दिखा रहे हैं, और सैलरी दिखाने के बाद जितने भी इसके एम्प्लॉय थे, मान लेते हैं किसी एम्प्लॉय की इसने सौ करोड़ रुपए सैलरी दिया, तो सर एम्प्लॉय को भरना पड़ रहा था सौ करोड़ के ऊपर टैक्स। रिलायंस ने बोला ये सौ करोड़ रुपए मुझे दे दो आप वापस। बोला लेकिन सर आपने अकाउंट में डाल दिया था गवर्नमेंट के नजरों में तो मेरे पास सौ करोड़ आ गया है, तो आपको मुझे तो देना पड़ेगा। रिलायंस ने क्या करा, एक इसका फेक बिजनेस क्रिएट किया और इस बिजनेस से लॉस दिखा दिया सौ करोड़ का।
एक बिजनेस क्रिएट किया जहां से लॉस दिखा दिया कितना, अब 100 करोड़ रुपए का बिजनेस और सैलरी और बिजनेस पहले सेट ऑफ हुआ करता था, तो अब जो हमारा एम्प्लॉय था, इस एम्प्लॉय का इनकम सैलरी से 100 करोड़ रुपए, इसी एम्प्लॉय का एक बिजनेस ऐसा इसने किया था जिससे कितने का लॉस, तो इसका प्रॉफिट कितना, क्या ये एम्प्लॉय टैक्स देगा? इसने यहां पे खर्चा भी दिखा दिया कितना, मतलब पूरा खर्चा भी दिखा दिया, क्या ये भी टैक्स दे रहा है? दोनों ही टैक्स नहीं दे रहे, दोनों ही लीगल काम कर रहे हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो गवर्नमेंट को लगा कि सर यहाँ पे तो बड़ी दिक्कत आ रही है, ऐसे में तो हमें टैक्स देने में बड़े-बड़े बिजनेस में बहुत ज्यादा यहाँ पे पैसे को इधर उधर कर रहे हैं। कई बार रिलायंस क्या करती थी, इसको लोन के नाम पे पैसे दे देती थी। लोन के नाम पे क्या करती थी, जैसे इसको लोन दिया, इससे बिजनेस करवाया, इसका सारा पैसा बेड डेट्स करवा दिया और यहाँ बेड डेट्स ये बुक कर लेती थी या तो सैलरी के पॉइंट से। तो गवर्नमेंट ने इसको अलाउड ही मना कर दिया, बोला कि भैया इससे बचने का एक ही तरीका है, सामने वाले को अगर हम सैलरी दे रहे हैं तो उसके सैलरी इनकम से हम टैक्स वसूल सकते हैं, अगर वो सैलरी इनकम किसी और से सेट ऑफ कर लेगा जाके। और सैलरी इतनी सारे सेट ऑफ करने के लिए एक व्यापारी है जहां पे आप करोड़ों का लॉस दिखा सकते हो। हाउस प्रॉपर्टी से तो करोड़ों का लॉस नहीं दिखा सकते क्योंकि 2 लाख मैक्सिमम लिमिट भी है, अदर सोर्स से कभी लॉस हो ही नहीं सकता, वहां से तो पैसा आता है। कैपिटल गेन आपके पास इतनी प्रॉपर्टी होगी नहीं पुरानी डेट की जो दिखा नहीं सकते। तो एक बिजनेस था कि मैं रातों रात बिजनेस खड़ा कर सकता हूं, रातों रात नुकसान कर सकता हूं मैं एक। तो गवर्नमेंट ने इसको क्या कर दिया सर, आज के बाद सैलरी और बिजनेस कभी भी सेटअप आपस में नहीं होगा, तो इसको बैन कर दिया गया। तो मैं क्या सीख रहे हैं हम sir, intra inter head set off, inter मतलब एक दूसरे से सेट ऑफ हो सकता है, लेकिन एक्सेप्शन में क्या रखा गया कि सैलरी कभी भी सेट ऑफ नहीं हो सकता। सेम दूसरा क्या रखा गया सर, एक्सेप्शन नंबर 2, इसकी लाइफ वगैरह की मैं बात करूं तो कोई लाइफ नहीं, हम एक्सेप्शन कर रहे हैं, मैं लाइफ वाला एक साथ ही चार्ट दिखा के सारा समझा दूंगा। नंबर 2 बोला गया कैपिटल गेन। अब कैपिटल गेन तो दो तरीके के होते हैं ना सर, मैं इसको थोड़ा इधर ले आता हूं क्योंकि मुझे थोड़ा स्पेस दिखाना होगा। शिट, नहीं, कैपिटल गेन की बात करते हैं। तो सर कैपिटल गेन जो है, यहां पे दो तरीके का कैपिटल गेन होता है, एक होता है लॉन्ग टर्म, एक होता है शॉर्ट टर्म। और मुझे आपको समझाने की जरूरत नहीं है कि आपका लॉन्ग टर्म क्या होता है, शॉर्ट टर्म क्या होता है, आपने पहले देख लिया। लॉन्ग टर्म में हमें इंडेक्सेशन मिलता है, शॉर्ट टर्म में इंडेक्सेशन नहीं मिलता। तो सर लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म है तो दोनों क्या, चाहे लॉन्ग टर्म हो चाहे शॉर्ट टर्म हो, है तो कैपिटल। तो बोला गया सर लॉन्ग टर्म हो या शॉर्ट टर्म हो, या आपस में सेट ऑफ करने के लिए कुछ रूल है। बोला गया लॉन्ग टर्म जो है ना, ये ओनली सेट ऑफ होगा सिर्फ लॉन्ग टर्म से, एलटीसीजी से। लॉन्ग टर्म होगा सिर्फ लॉन्ग टर्म से सेट ऑफ, दूसरे से, लेकिन शॉर्ट टर्म को आजादी दे दी गई। शॉर्ट टर्म बोला कहीं से हो जाओ सेट ऑफ, शॉर्ट टर्म कहीं से भी सेट ऑफ हो सकता है। Short term can set off long term, long term और शॉर्ट टर्म। सर एक सिंपल से चार्ट बना लेते हैं इसका। देखो एलटीसीजी, एलटीसीजी गेन है, इसमें से सेट ऑफ हो सकता है एसटीसीएल हो सकता है, गेन है। इसके बाद एसटीसीजी, इसमें से सेट ऑफ अगर मैं करना चाहूँ एलटीसीएल तो सर नहीं हो सकता, मतलब लॉन्ग टर्म से शॉर्ट टर्म। अगर हाँ शॉर्ट टर्म का लॉस होगा, अगला देखना मैंने यहां पे क्या कहा था, देखो शॉर्ट टर्म का अगर लॉस है तो लॉन्ग टर्म से सेट ऑफ हो रहा है, लेकिन अगर शॉर्ट टर्म का गेन है तो वो लॉन्ग टर्म लॉस से सेट ऑफ नहीं होगा। सर अगर एलटीसीजी हुआ तो एलटीसीजी और एलटीसीएल हुआ तो सर हो जाएगा, और अगर एसटीसीजी हुआ और एसटीसीएल हुआ तो ये भी हो जाएगा। इस चार के अलावा कोई केस ही नहीं बनता सर, इस चार के अलावा। और मैंने सिंपल सा कर्क में ये कह दिया कि किससे क्या सेट ऑफ होगा। एक और एक्सेप्शन इसका आया अमेंडमेंट के through, exception number 3, loss from house property, यानी हाउस प्रॉपर्टी का लॉस भी सेट ऑफ नहीं हो सकता। देखो मैं एक चीज पहले क्लियर कर दूं, अगर मैंने कहीं पीछे एग्जाम्पल के अंदर मैंने लॉसेस लिया हो ज्यादा तो जस्ट एक एग्जाम्पल था, लेकिन मैं यहां पे बताऊंगा कि लॉस भी सेट ऑफ नहीं हो सकता। लॉ कहता है सर लॉस जो है ना 2 लाख रुपए से ऊपर सेट ऑफ तो होगा, loss from house property can be set off from other head up to 2 lakh only. Sir example ले लेंगे तो सारा समझ में आ जाएगा। मान लेते हैं सर बिजनेस, बिजनेस का इनकम है 5 लाख का, हाउस प्रॉपर्टी से लॉस है सर 4 लाख रुपए का। कायदे से देखा जाए तो मैंने शायद पिछले एग्जाम्पल में इसको सेट ऑफ करके दिखा दिया होगा, जस्ट एक एग्जाम्पल समझा रहा था क्योंकि हर जगह पे बताने की जगह होता है कहां पे क्या बताना है। तो सर यहां पे हाउस प्रॉपर्टी 4 लाख का, यहां पे हम लॉ के हिसाब से सर अगर मैं इसका आंसर लिखूं तो आपका बिजनेस इनकम जो होगा, बिजनेस इनकम होगा 3 लाख, बिजनेस का इनकम होगा प्रॉफिट, और कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा लॉस 2 लाख रुपए। इसने बोला सर लॉस को सेट ऑफ नहीं कर सकते 2 लाख से ऊपर, ऐसा नहीं बोला कि उसको कैरी फॉरवर्ड भी मत करना, कैरी फॉरवर्ड तो कर सकते हो सर। एक और एग्जांपल देखिए, बिजनेस प्रॉफिट 10 लाख, एचपी वन प्रॉफिट 3 लाख, एचपी टू लॉस 8 लाख। ठीक है, अब सर यहां पे हमें अगर इनकम निकालना हो आंसर, पहले हम सेम, पहले सेम सेम चलेंगे। तो सर एचपी का, एचपी का देखा जाए तो एचपी वन का प्रॉफिट 3 लाख और एचपी टू का लॉस 8 लाख। स्टिल अभी हमारे पास 5 लाख रुपए का क्या है, लॉस है। सर बिजनेस में, बिजनेस के अंदर देखा जाए तो 10 लाख का प्रॉफिट है, तो ऐसा नहीं 5 लाख पे दोगे, इसमें से 2 लाख ही सेट ऑफ कर सकते हो, यानी 8 लाख आपका बिजनेस का रहेगा प्रॉफिट। अब बाकी जो बच गए ना आपके यहाँ पे देखो, 2 तो इससे सेट ऑफ हो गए, बचे कितने, 3, तो कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा हमारा 3 लाख, कैरी फॉरवर्ड हो जाएगा 3 लाख। पहले यहां तक देखिए, एक छोटा सा अमेंडमेंट इसके अंदर, ये अमेंडमेंट है सर, ये पहले सेक्शन अमेंडमेंट आया हुआ है, तो शायद सैलरी का एक क्वेश्चन था, एक स्टूडेंट ने मेरे से डाउट भी पूछा था, सर आपने एचपी का लॉस वहां पे शायद ज्यादा सेट ऑफ कर दिया था, तो इस अमेंडमेंट से उसको आप करेक्ट कर लीजिएगा। शायद एक क्वेश्चन आया था बीच में, पूछा भी था मेरे से, मैंने बोला जब वो करेंगे तो हम क्लियर कर लेंगे उसको, दिक्कत नहीं है सर। अब आता है यहाँ पे ओल्ड रिजिम और न्यू रिजिम।
सर आप बताइए, हाउस प्रॉपर्टी से लॉस जो होता है वो मैक्सिमम तभी होता है जब सेल्फ ऑक्यूपाइड रहा हो और वहां पे इंटरेस्ट का पेमेंट जा रहा हो। बिना इंटरेस्ट के तो हो ही नहीं सकता हाउस प्रॉपर्टी में लॉस, कभी भी नहीं हो सकता, क्योंकि आपका अगर लोन नहीं ले रखा, इंटरेस्ट नहीं ले रखा तो एनएवी जीरो, लोन है ही नहीं तो वो भी जीरो, और घर किराए पे दे रहे हो तो एनएवी कुछ भी आएगा, लोन नहीं है तो नहीं है, तो लोन ही है सबसे बड़ा। न्यू रिजिम तो लोन के खिलाफ है। न्यू रिजिम कहता है सर हम आपको तो 24 बी देंगे ही नहीं, इंटरेस्ट का देंगे ही नहीं। न्यू रिजिम कहता है सर आप 24 बी हम नहीं देंगे आपको, अगर न्यू रिजिम आप अगर ऑप्ट करते हो तो ऐसे सिचुएशन में अदर हेड से भी सेट ऑफ जो 2 लाख कर रहे हो ना, ये भी करने नहीं दिया जाएगा आपको। अगर आपने न्यू रिजिम ऑप्ट कर लिया है तो आप जो ये 2 लाख भी सेट ऑफ कर पा रहे हो ना, ये नहीं दिया जाएगा। सेम हेड से तो आप सेट ऑफ करो, अदर हेड से सेट ऑफ नहीं कर सकते। कैरी फॉरवर्ड अलाउड है, आप कैरी फॉरवर्ड क्या कर सकते हो, उसको आगे कंटिन्यू कर सकते हो। ये न्यू रिजिम का था, चाहे इंडिविजुअल हो चाहे एचयूएफ हो। तो ये सारे एक्सेप्शन सर किसके हो गए, इंट्रा सॉरी इंटर हेड के। इंट्रा हेड का सेम हेड से कौन कौन से सेट ऑफ नहीं होगा वो देख लिया, और ये देख लिया हमने इंट्रा। अब यहाँ पे कुछ एक पॉइंट आता है जो कि हमारे एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इतना रेलेवेंट नहीं है। कुछ लॉसेस कहता है कि लॉस को सर सेट ऑफ वही करेगा जो इनकम लॉस को बियर करेगा। जैसे अगर मेरा लॉस है, मान लेते हैं कि मेरा एक दुकानदारी कर रहा हूं, मेरे दोस्त की भी दुकानदारी है, मैंने कहा मेरा भी बिजनेस लॉस है, तू बिजनेस कमा रहा है, एक काम करता हूं मैं अपना लॉस तेरे को दे देता हूं। यानी मैंने अपना लॉस अपने फ्रेंड को बोला दे दिया, बिजनेस वगैरह कुछ खरीदा उरीदा नहीं है, बस मैंने अपना लॉस दे दिया अपने फ्रेंड को। तो ऐसे गवर्नमेंट कहती है ऐसे लॉस नहीं हो सकता, लॉस को सेट ऑफ करने का राइट उसी पर्सन को है जिसका लॉस हुआ है। समझ रहे हो बात आप, जिसका लॉस। लेकिन कुछ इसके भी एक्सेप्शन है सर। एक्सेप्शन क्या है, अब फादर है, फादर के बिजनेस से लॉस हुआ, ये बिजनेस किसको ट्रांसफर होगा, बेटे को। तो लेकिन बेटे ने तो लॉस नहीं किया, इनहेरिटेंस में मिला उसको, वो loss can be set off. Amalgamation company, एक कंपनी दो कंपनी जुड़ जाती है, जैसे वोडाफोन और आइडिया दोनों मिल गए आप, तो आइडिया का बहुत सारा लॉस था, वोडाफोन ने उसको एब्जॉर्ब कर लिया, कर सकता है। वो तभी पॉसिबल है जब मान लेते हैं, तब पॉसिबल है। वैसे ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है नहीं। जैसे मान लेते हैं एक्स वाई जेड लिमिटेड और P Q R limited, sir इसका लॉस 500 करोड़ का और इसका प्रॉफिट 1000 करोड़ का। सर ये आपस में सेट ऑफ तभी कर सकते हैं क्योंकि कंपनी और बिजनेस अलग-अलग हो गए। अगर इसका सेम शेयर होल्डर 51% यहां मूव हो जाए यानी अब जब कंपनी बिकेगा तो ये कंपनी इसको पेमेंट करेगा ना कुछ ना कुछ, तो ये कंपनी कहेगा मैं तुम्हें शेयर्स ही दे रहा हूं अपनी कंपनी के, और सेम जितना यहाँ पे मान लेते हैं 500 करोड़ का है तो 500 करोड़ का इक्यावन परसेंट शेयर होल्डिंग इस कंपनी में सेम एग्जिस्टेंट कन्वर्ट हो जाए, तब आप सेट ऑफ कर सकते हो, 500 करोड़ पे दोगे। अगर इक्यावन परसेंट नहीं कर रहे तो सेट ऑफ नहीं कर सकते। कुछ एक रूल है, छोटे से पॉइंट से आप बुक के अंदर पढ़ सकते हो उसको। बाकी जो एग्जाम में आता है, एग्जाम में आता है आपका रूल सेट ऑफ करने के, और हर किसी के अपने रूल है। हाउस प्रॉपर्टी के अलग है, स्पेसिफाइड बिजनेस अलग है, स्पेकुलेटिव बिजनेस अलग है, ओइंग मेंटेनिंग अलग है, और सर एक और कौन सा था हमारा, नॉर्मल बिजनेस अलग है, और साथ के साथ हाउस प्रॉपर्टी का मैंने बता ही दिया। सर इसके बाद एक पॉइंट बचता है अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। तो अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन वाले पॉइंट को मैं पीजीबीबी के अंदर कवर करूंगा, वहीं पे मैं डिस्कस करूंगा, क्योंकि अगर मैं बोलूं कि अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन को हम अनलिमिटेड लाइफ तक कैरी फॉरवर्ड कर सकते हैं और सारी बातें बता दूं तो आपका क्वेश्चन एक ही होगा, सर अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन होता क्या है पहले ये तो, और अनएब्जॉर्ब डेप्रीशिएशन बताने के लिए मुझे पूरा P and L profit and loss समझाना पड़ेगा, तो इसलिए इसको कहां लेके जा रहे हैं हम, पीजीबीबी में। अब लाइफ की बात करते हैं, किस किस का क्या लाइफ है, एक बार मैं नॉर्मली बताता हूं। हाउस प्रॉपर्टी के लॉस को मैंने बताया नहीं अभी, मैं बता देता हूं, उसको लिख भी दूंगा। अब यहां पे किस किस चीज के रूल है मैं लिख देता हूं एक बार। एक है हाउस प्रॉपर्टी, एक है नॉर्मल बिजनेस, एक है स्पेसिफाइड बिजनेस, एक है स्पेकुलेटिव बिजनेस, अरे एक है हॉर्स रेस। देखो हालांकि मैं चाहूं तो जो मैंने चार्ट बना रखा है उससे क्विकली समझा सकते हैं, लेकिन मैं लिख दूंगा तो आपको थोड़ा ज्यादा समझ में आएगा। सर पहले हम एचपी की बात करते हैं। एचपी की बात करते हैं। अगर एचपी से लॉस हुआ तो रूल क्या कहता है सर, सबसे पहले आप करो इंटर, फिर देन, सॉरी पहले करो इंट्रा, पहले करो इंट्रा, देन क्या करो इंटर, और मैक्सिमम कितना हो सकता है इंटर से? दो लाख। अब सर आईटीआर की बात करते हैं। सर आईटीआर फ़ाइल करना क्या है सर? आईटीआर फ़ाइल करना नॉट मैंडेटरी कह सकते हो, ड्यू डेट के बाद भी फ़ाइल करेंगे ना तो हाउस प्रॉपर्टी एक ऐसा ऐसा है जहाँ पे आपको लॉस कैरी फॉरवर्ड करने दे दिया जाएगा। लाइफ की बात करें तो सर लाइफ इसकी आठ साल है। ये कुछ पॉइंट आपको याद रखना है थ्योरी में। सर अब बात करते हैं आपका स्पेसिफाइड बिजनेस 35 एडी वाला। सर लॉस को कैरी फॉरवर्ड किया जा सकता है, पहले आपका होगा इंट्रा, और इसमें इंटर हो सकता है क्या? इंट्रा के साथ इंटर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता। इंट्रा भी क्या होगा? Within same type of business. ITR file करना सर यस मैंडेटरी है ड्यू डेट के बाद। लाइफ कितनी है? नो लिमिट है सर, ठीक है। इसके बाद आ जाता है speculative, speculative business. Speculative business का लॉस पहले क्या करोगे, यानी मैं इसके बारे में अगर कहूँ तो रूल लगता है हमारा बिल्कुल सेम सर, इसके अंदर आईटीआर बिल्कुल सेम सर, लाइफ इसकी चार साल है। इसके बाद हम बात करें normal business, sir normal business के अंदर आपका यहाँ पे पहले क्या होगा, intra then inter, sir same ITR file करना है इसकी लाइफ। अब आ जाते हैं ओइंग एंड मेंटेनिंग, मैं रफली लिख रहा हूँ, चार्ट अभी दिखा दूँगा। ओइंग एंड मेंटेनिंग के अंदर सर यहाँ पे क्या होगा हमारा, ये वाला जो सेम है ये उठ के आ जाएगा यहाँ पे, यानी आप इंट्रा करेंगे लेकिन इंट्रा में भी सेम टाइप ऑफ बिजनेस से ही करेंगे, यानी आपका owing and maintenance horse race वाले भी होना चाहिए। आईटीआर सर फाइल करना है, लाइफ सर। इसके बाद सीजी कैपिटल गेन सेम रहेगा, लेकिन पहले यहाँ पे क्या होगा इंट्रा, उसके अंदर भी रूल को देखेंगे और आईटीआर फाइल करना है और यहाँ पे लाइफ एटीआर। मैंने बकायदा ये चार्ट मैंने आपके देखिए पेपर में अभी मैं टेन ईयर के अंदर क्या क्या क्वेश्चन आए उसकी भी मैं बात करूँगा। सर दोबारा बता दो तीन लाख कैसे, अरे तीन लाख की बात कर रहे हैं अभी बता देते हैं। हम्म हाँ वो थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था, वो मैंने करेक्ट नहीं करा, थोड़ा सा मिसप्रिंट है। ऑनर्स में भी वही होगा क्योंकि चार्ट तो एक ही जाता है, अलग अलग है दिखा, फिर उनका उनका टाइपिंग एरर रहा होगा।
हाँ इसमें ना टाइपिंग एरर रह गया होगा। चलो इसके बाद एक और लाइन डाला है कि कंटिन्यू होगा नहीं होगा। चलिए फटाफट, यहाँ तक किसी को कोई दिक्कत, सब कुछ समझ में आ रहा है? चैप्टर बिल्कुल हो जाता है खत्म। आप चाहे किताब से पढ़ लीजिए, गिरीश आहूजा किसी भी बुक से पढ़ लीजिए, मैंने एक एक पॉइंट डिस्कशन कर लिया है। अब सर अब देख लेते हैं टेन ईयर में किस तरीके के सवाल आए थे और उसके आंसर कैसे लिखने हैं। लास्ट टेन ईयर निकाल लेते हैं सर, टेन ईयर, टेन ईयर ये रहा। ऑनर्स वाले बच्चे बताओ पेज नंबर क्या है? फिफ्टीन? फिफ्टीन तो नहीं होगा। अच्छा हाँ बिल्कुल यहीं आसपास ही है, मेरे पास थोड़ा अलग होता है। सर देखिए क्वेश्चन आपके सामने है, कहता है setup and carry forward losses. ठीक है सर, अब जो बच्चे यहाँ पे देखिए कहता है what are the provision regarding set off and losses under the income tax. भाई अब एक चीज मैं बताऊँ ना, तो जो हम यहाँ पे आंसर लिखते हैं ना, आंसर हम ओवरऑल लिखते हैं, कभी भी इतना बड़ा क्वेश्चन आएगा ही नहीं, ये पूरा चैप्टर है सर। कहता है what is the provision giving the set off losses under income tax act. Income tax में set off losses के क्या प्रोविजन है, पूरा चैप्टर है ये। तो आपको इसमें से क्या क्या वैसे एग्जाम में आया हुआ है। सबसे पहले set off loss within a same head, सत्तर, सत्तर के बारे में सारी बातें बता दी, और इसके बाद कुछ इसके एक्सेप्शन केसेस आ गए। क्या क्या एक्सेप्शन केसेस आ गए देखते जाइए। अरे चल जाओ, स्पेकुलेटिव हो गया, स्पेसिफाइड थर्टी फाइव एडी हो गया, लॉस क्रॉस पजल गेम हो गया, लॉटरी वाला हो गया, लॉटरी इसी में ही आ गया सारा ये। इसके बाद however loss from owing maintaining, सारा कुछ जो मैंने बताया वो चीजें मैंने लिख दिया है। Set off losses one head against another head इकहत्तर, यानी आपका inter head set off. Example दे दिया, इसके अंदर भी एक्सेप्शन कुछ होंगे जो कि यहाँ पे लिख दिया है, स्पेकुलेटिव बिजनेस, ये सारे हमारे दूसरे हेड से सेट ऑफ नहीं होंगे। शॉर्ट टर्म कैपिटल गेन का बता दिया सर, इससे सेट ऑफ होगा, लॉन्ग टर्म किसी से भी हो सकता है, मतलब लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म से होगा, शॉर्ट टर्म किसी से भी होगा। बिजनेस एंड प्रोफेशन से क्या है, तो ये आप क्वेश्चन पढ़ेंगे ना तो नॉर्मली समझ में आ जाएगा। अब अगला आता है, ये क्वेश्चन ऐसे आता है एग्जाम में, sir what are the provision regarding set off of the following item, ये एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। लॉन्ग टर्म कैपिटल लॉस का बताइए sir, long term capital loss सिर्फ लॉन्ग टर्म से ही होगा, दूसरा कोई उपाय नहीं है, आंसर खत्म।
कहता है शॉर्ट टर्म का बताइए, शॉर्ट टर्म किसी से भी हो सकता है, लॉन्ग टर्म से भी, तो इसके रूल बताने, तो रूल कैसे बताने वो भी बताने। इसके अंदर आठ साल है, इसका आईटीआर फाइल करना जरूरी है, सारी बातें बताना होगा। तो यहाँ पे सारी चीजें लिखी हुई है। Third question, what are the provision regarding set off carry forward the long term capital loss, speculative business, lottery business, activity owing and maintaining. इस बार जो आने के चांसेस बनते हैं ना वो हाउस प्रॉपर्टी वाले बनते हैं ज्यादा, अमेंडमेंट उसके अंदर आया हुआ है। कितने का, दो लाख वाला अमेंडमेंट बताया ना, तो वो अभी पिछले साल ही अमेंडेड हुआ था वो, तो वो आया हुआ है, तो इसकी वजह से हाउस प्रॉपर्टी वाला ज्यादा बनता है। मैं तो दिखा रहा हूं कि देखिए सर आपको समझ आ रहा है ना कि कैसे आंसर लिखेंगे, एग्जाम में आया हुआ है क्वेश्चन ये सेट ऑफ, ये आंसर है, आंसर को तो देखिए मैंने बता दिया, बाकी आप पढ़ेंगे वो तो। Explain the provision regarding the carry forward non speculative losses, कहता है explain the provision related set off carry forward of non speculative losses, यानी नॉर्मल बिजनेस की बात कर रहा है। यहां पे आप देख लीजिए, इसमें घुमा के पूछा थोड़ा। Explain the carry forward business losses, कौन से business losses, provision simple business loss है, आप यहां पे बता सकते हो सारा। Sir write a short note carry forward and absorb depreciation, मैं इसे अलग से करूंगा, इंपॉर्टेंट है। मुझे इस बार के दो सवाल आने के चांसेस लगते हैं, एक हाउस प्रॉपर्टी और एक unabsorbed depreciation. Explain house property, देखिए हाउस प्रॉपर्टी का आया हुआ भी है सर। यहाँ पे जो हाउस प्रॉपर्टी वाला लॉस है ना, इसके अंदर दो लाख वाला प्रोविजन मैंने नहीं डाला शायद, तो एक बार देख लीजिएगा, वो थोड़ा सा टाइपिंग एरर रह गया हो या अमेंडेड नहीं हुआ, तो जिन बच्चों के पास टेन ईयर है स्पेशली ध्यान देंगे यहाँ पे दो लाख वाला, या फिर आप गिरीश आहूजा के बुक से प्रॉपर पढ़ लेंगे, सिर्फ यहाँ पे दो लाख वाली पॉइंट को डालना और पड़ेगा। Sir loss head against the under head, आपके फिर से वही आ गए, loss under the head of income can be set off against income under any other head, income same, तो इंटर हेड सेट ऑफ के बारे में पूछ रहा है। चलिए सर एक बार जो आपको चार्ट देखना है, प्रोग्राम के अंदर थोड़ा सा एट ईयर दे दिया है, दे क्यों दिया है सर, टाइपिंग एरर रह गया होगा। सर इकहत्तर B house property unabsorbed loss या फिर सिंपल लॉस है, हाउस प्रॉपर्टी रूल कहता है loss allowed to be set off and still there it loss can be carry forward. यहां पे आगे कहता है, यहां पे दो लाख वाली बात लिख लीजिएगा, दो लाख रुपए वाली बात आप लिख लीजिएगा तो बेटर रहेगा, यहां पे मिस रह गया मेरे से, ठीक है। चलिए सर, कंडीशन बिफोर और आफ्टर, देखिए पहले करो बाद में करो फर्क नहीं पड़ता, टाइम लिमिट एट ईयर। अरे चलिए चलिए एक ही पेज पे देख लेते हैं। अगला है sir business loss. Business loss क्या कहता है? Loss allowed to be set off intra head, in case of there will be loss it will be carry forward. यानी बिजनेस लॉसेस का है, पहले आप क्या करोगे, इंट्रा हेड है और अगर फिर भी बचता है तो कैरी फॉरवर्ड कर दोगे। बिफोर ऑन ड्यू डेट मतलब बिफोर पहले ही फाइल करना है, आठ साल लाइफ है। Speculative business loss, speculative business, business का can be set off only the against income from the other specified, sorry speculative मैंने पढ़ दिया, other specified business if still there is loss then it will be before due date रहेगा, आठ साल रहेगा, चार साल, अच्छा यहां एरर रह गया, इसे चार साल करिए। Loss from specified business 35 AD, इसके अंदर देखिए अनलिमिटेड है, कोई लिमिट नहीं है, सेम प्रोविजन था। इसी तरीके से आपका 74 और 74 बी है हमारा किसका, ओइंग एंड सेक्शन रखना, अगेन मैं बोलूंगा याद रखना मैंडेटरी नहीं है, आप एक बार देख लीजिए, कोई दिक्कत है तो पूछ सकते हैं। हाउस प्रॉपर्टी वाला टेन ईयर में नहीं है सर, हाउस प्रॉपर्टी वाला क्वेश्चन टेन ईयर में, प्रोग्राम की टेन ईयर में नहीं है। मैं क्वेश्चन अलग से डाल दूंगा हाउस प्रॉपर्टी वाले। जो क्वेश्चन देखो मैंने कहा है कि अभी पहले पंद्रह तारीख के बाद मैं थ्योरी के जो इंपॉर्टेंट थ्योरी, जैसे मैंने बोला इस चैप्टर में से सर मुझे ये लगता है, तो कुछ बीस क्वेश्चन, पंद्रह से बीस थ्योरी के क्वेश्चन मैं आप सभी को दूंगा जिसमें से प्रोबेबिलिटी ज्यादा रहता है। जैसे इस चैप्टर में से house property and absorb depreciation, पिछले वाले में से बच्चे वाला माइनर चाइल्ड, और फिर सैलरी में से जो होगा वो, कैपिटल गेन में से जो आएगा डिफरेंस आएगा शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म के बीच में। तो हर चैप्टर में से कुछ ऐसे क्वेश्चन होते हैं जो एग्जामिनर का की रहता है। तो करीब बहुत लिमिटेड बीस क्वेश्चन मैं बनाऊंगा, बीस से बाईस, जिसके अंदर आपका सारा का सारा लगभग आने के चांसेस होगा। वो बीस से बाईस तो आपने करने ही करने हैं, साथ के साथ अलग से जो आपको टाइम मिलेगा मैं बोलूंगा ये लेस इंपॉर्टेंट है, उसको भी पढ़ के जाना है, जो कि प्रैक्टिकल के बेसिस पे ही रहेगा। देखो हालांकि ये था दोनों थ्योरी चैप्टर, तो थ्योरी चैप्टर मैं इसलिए बोल रहा हूँ टेंशन मत लो, एक बार मैंने आपको समझा दिया तो मेरे हिसाब से सारा क्या हो गया, समझ में आ गया। जब समझ में आ गया तो कोई दिक्कत ही नहीं है सर, लिखने में भी दिक्कत नहीं। आप कोई सी बुक उठा के पढ़ लो, चाहे सिंघानिया पढ़ लो, चाहे आप गिरीश आहूजा पढ़ लो, चाहे अदर कहीं से भी पढ़ लो, आपको समझ में आएगा सर हाँ ये ये बातें लिंक कर पाओगे उसको, ठीक है।